Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कैंडल वैक्स रीडिंग और आज की रीडिंग में हम थोड़ा सा डिफरेंट देखेंगे। हम देखेंगे कितना हद तक आपके पर्सन आपको चाहते हैं, ठीक है, आपसे मोहब्बत करते हैं, आपसे प्यार करते हैं। ये कोई भी सिचुएशन के लिए हो सकता है, चाहे आप कांटेक्ट में हो या नहीं हो, सिंगल हो, मैरिड हो, कोई स्पेशल समवन के लिए देख रहे हो, रिसेंटली मुलाकात हुआ है और आप उनके बारे में जानना चाहते हो, ठीक है, सेपरेटेड हो अपने पार्टनर से, आउट ऑफ मैरिज रिलेशनशिप है, and definitely it will be a timeless, gender neutral as well as general prediction. तो हो सकता है कि रेजोनेट करे, हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ना करे, तो जो कर रहा होगा प्लीज ले लेना, बाकी को जाने देना। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, INSTAGRAM में फॉलो करें, INSTAGRAM का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। You can also subscribe my another channel. So let's start it guys. आज जो मैंने सिंबल रखे हैं, ये जो सिंबल आपको दिखाई दे रहा है वो है एक कनेक्शन का सिंबल, ये है लाइट का सिंबल, ये है लाइफ जिंदगी का सिंबल, ये है फैंटेसी का सिंबल मतलब इल्यूशन, ये है हमारे बाइंडिंग का सिंबल मतलब अटैचमेंट बाइंडिंग इस तरह से, ये है हेल्थ का सिंबल और ये है रीबर्थ पुनर्जन्म का सिंबल। तो लव में ये सब कुछ चीज जुड़ा हुआ रहता है। Love is a by product of humanity, आज का स्टेटमेंट ये है। मेरे तरफ से सबके लिए मैसेज ये है कि अगर कोई इंसान सही में उसकी हम देखते हैं, उसके जो बिहेवियर है, उसके जो एटीट्यूड है, वो मेजर किया जाता है प्यार से कि वो कितना हद तक, ठीक है, चाहे वो इंसान के साथ हो उसका डीलिंग, चाहे कोई एनिमल्स के साथ हो उसका ट्रीटमेंट, तो वो कैसे उसके साथ डील करते हैं। तो love is just a by product of humanity. आप कितना इंसानियत का सबसे बड़ा सिंबल है लव, ठीक है। तो चलो हम देख लेते हैं। एक कहानी मुझे याद आ गया। I was in Gujarat, okay, अगर आप इसको स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर सकते हो। और अचानक क्या हुआ, गाड़ी में पेट्रोल ख़त्म हो गई, ठीक है, और सामने कोई गैराज या मतलब पेट्रोल पंप नहीं था आसपास, ठीक है। अचानक वो ख़त्म हो गया और रिजर्व भी ख़त्म हो गया, ठीक है। तो आ, मेरे जो फैमिली थे <clears throat> तब क्या हुआ, वहाँ पे एक आ, मतलब जा रहे थे आ, गाड़ी, ठीक है, तो कहीं ना कहीं से हमको तो डर लगा क्योंकि पहली बार हम गए थे वहाँ पे। एंड डेफिनेटली उन्होंने क्या किया, बोला कि क्या हुआ है, तो मैंने बताया कि ये है, of course oil is not there, और हम लेने ही वाले थे ऑयल और अचानक कोई पेट्रोल पंप भी नहीं दिखाई दे रहा है और ऊपर से ये फंस चुके हैं हम।
तो उन्होंने बताया कोई बात नहीं है, ठीक है, आ, हमारे पास फुल है तो आपके लिए मैं दे देता हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे उन्होंने एक बॉटल पेट्रोल दे दिया, ठीक है, एक बॉटल या दो तीन बॉटल ऐसा कुछ होगा दे दिया। तो कहीं ना कहीं पे वो पापा को पता होगा, तो वो क्या किया कि दिया, दे दिया उन्होंने, या उनके पास शायद कैन ही रखा हुआ था कुछ। तो जब पेमेंट करने गए तब उन्होंने ऐसा बताया कि no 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 we don't require payment. तो, तो पापा ने बोला कि क्यों ऐसा नहीं, हम ऐसा नहीं लेंगे, फ्री में नहीं लेंगे, ऐसा नहीं है। तो बोला नहीं, हम इंसान हैं, हमको पता है कि ऐसा ट्रैवल में होता है। तो वो भी एक तरह का प्यार है, जो मुझे लगा कि एक तरह का प्यार है अनजान लोगों के साथ। आपका रिश्ता तभी बनता है, ठीक है, जब आप इंसानियत भी दिखाते हो। Love is not between always between partners, ठीक है। Love is actually you can say that intangible, वो देखा नहीं जा सकता, वो सिर्फ फील किया जा सकता है, ठीक है। सो जस्ट शेयर्ड, आपको <laughs> आपका वक्त मैंने ऐसे ही ले लिया, so I am very sorry, but मुझे एक एग्जाम्पल सेट करना था <clears throat> तो मैंने बोल दिया, ठीक है। <clears throat> तो मेरे पापा ने भी जब भी मौका आए हैं तब उन्होंने ब्लड डोनेशन किया है, कैंप्स में जाके जब भी उन्होंने सुना है, अगर मैंने भी सुना है तभी मैंने किया है, ठीक है। तो जब भी मेरे पापा के पास मौका आते थे तो मेरे पापा ऐसा किया करते थे, ठीक है। तो ब्लड कैंप्स में उन्होंने जाके ब्लड डोनेट किया है। तो हमेशा that is also love towards unknown people whom you don't know at all, ठीक है। So universe, spirit guides and angels, please guide me the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स कितना हद तक उनको प्यार करते हैं, मेरे व्यूअर्स को कितना हद तक प्यार करते हैं। तो यहाँ पे जिस तरह से मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये पर्सन आपसे काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस में रहते हैं, ठीक है। कुछ लोग के लिए यहाँ पे एक ड्रैगन जैसा बन रहा है, इनके अंदर थोड़ा बहुत आप मान सकते हो अभी जो है, जो है ना, ये गुस्से में इसलिए है, ये गिल्ट महसूस कर रहे हैं। और जब कोई गिल्ट महसूस करते हैं और वो सॉरी भी नहीं मांग पा रहे हैं उनके ईगो के वजह से, तब इनका गुस्सा और भी चढ़ रहा है, क्योंकि वो आपके साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन थोड़ा सा इस तरह से है कि अगर वो एरीज का सिंबल आ रहा है यहाँ पे, एरीज मेष राशि हो सकता है या टॉरस वृषभ राशि हो सकता है, थोड़ा सा जिद्दी किस्म के इंसान है, ठीक है। कहीं ना कहीं पे इनको लगता है कि अगर मैंने गिल्ट भी किया है, ठीक है, तो मैं माफ़ी मांगने के लिए तैयार भी हूँ, ठीक है। A person with a vehicle, यहाँ पे देखो फिर से गाड़ी यहाँ पे हुआ, मैं यहाँ पे कर रही थी और इमेज यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, आप क्लियरली देख रहे हो।
आपके पर्सन इन, इनको लगता है कि हो सकता है कि ये बहुत ज़्यादा अच्छे प्रोफाइल के हो या अच्छे खानदान से बिलोंग करते हो, कहीं ना कहीं के इनके बिजनेस बहुत अच्छा खासा है, तो इनके अंदर थोड़ा सा घमंड, एटीट्यूड, ठीक है, इवन फॉल्स ईगो भी हो सकता है। बट ये इंसान जो है ना, इनको लग रहा है शर्मिंदगी भी महसूस हो रहा है, और दूसरा चीज़ है इनको ऐसा लग रहा है कि अगर नया नया कनेक्शन है, इनको लग रहा है कि अगर आपको ये पहले आके प्रपोज करे या कुछ बोले तो शायद आप गलत ही समझोगे इनको, ठीक है। तो ये सही मौका नहीं है, ये सही समय नहीं है, लेकिन ये दिल से चाहते हैं कि रिलेशनशिप में अगर नो कांटेक्ट है, ब्लॉकेज है, तो ये दिल से चाहते हैं, दिल से दुआ कर रहे हैं कि मिरेकल हो जाए। क्योंकि यहाँ पे देखो, मुझे यहाँ पे ना बहुत कुछ, यहाँ पे एच लेटर भी है, यहाँ पे कुछ ऐसा सिंबल बन रहा है, it's like you can say that it's trying to become a solid structure, ठीक है। कहीं ना कहीं पे ये इंसान एक सॉलिड फ्रेमवर्क आपके तरफ, ठीक है, पेश करना चाहते हैं कि ये सॉलिड कमिटमेंट आपको देना चाहते हैं। ऑफ कोर्स ये चाहते हैं कि रिलेशनशिप में रिन्यूअल हो, मतलब फिर से हो, ठीक है। बेहद आपको चाहते हैं, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, इसीलिए इनके माइंड पे गिल्ट हो रहा है कि इन्होंने जो भी किया है आपके साथ, अगर इन्होंने टाइम नहीं दिया, अगर इन्होंने इग्नोर किया, अगर इन्होंने आपको नज़रअंदाज किया, अगर आपके बिहेवियर इनको इतना ज़्यादा, ठीक है, आप इतना ज़्यादा अच्छे हो, इसके बावजूद भी अगर ये पर्सन आपका अटेंशन नहीं दिए तो इन इनसे कितना बड़ा गलती हो गया, तो ये एहसास करते करते ये बहुत बड़ा, मतलब बहुत ही बड़ा ये खुद को विक्टिम मान रहे हैं कि इन इनको हैदर किसी ने तो प्रोवोक किया, वरना इनके इस तरह का एटीट्यूड की वजह से आज इनका हालत इस तरह से है, ठीक है। कहीं ना कहीं पे मुझे इस तरह से लग रहा है कि ये इंसान, ठीक है, बहुत सारे लोगों का मदद ले रहे हैं, they are trying to meet someone, they are trying to talk about it. यहाँ पे हो सकता है कि अगर आप देखो यहाँ पे पेरेंट्स के साथ बात करना या किसी और के साथ इनका बात करना चालू है, ठीक है, इस तरह से मुझे यहाँ पे लग रहा है। तो ये इंसान जो है ना, लोगों के साथ बात कर रहे हैं, राय ले रहे हैं कि क्या करने चाहिए क्या नहीं करने चाहिए, लेकिन ये चाहते हैं कि ऑटोमेटिकली ये रिलेशनशिप सही हो जाए। बिगड़ा इन्होंने और चाहते हैं कि मिरेकल हो जाए, ठीक है। ये इंसान डेफिनेटली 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 आपको सोलमेट मानते हैं। आई डू फाइंड कि यहाँ पे इस तरह से लग रहा है ना कि कोई यहाँ पे देखो चेयर या सोफा में बैठे हैं and definitely it's a duck coming out of here, something it's very spiritual, ठीक है। यहाँ पे एरीज हो सकता है आपके पर्सन, मैंने जिस तरह से बताया, और ये इस तरह से बैठ के सोचते हैं, बैठ के सोचते हैं, इवन नेचर के पास भी चले जाते हैं, थोड़ा समय अपने लिए निकालते हैं और अंतरात्मा से सोचते हैं कि क्या करने चाहिए, because this person is still in a confusion mode. But इनका जो लव है, this, this is at infinite level. आपके पर्सन के कर्ली हेयर हो सकते हैं, चाहे ये मेल हो या फीमेल हो, स्ट्रेट भी हो सकता है, लेकिन मुझे इस तरह से चैनलाइज हुआ।
शायद उनको आपका कर्ली हेयर पसंद है या उनका खुद का कर्ली हेयर हो सकता है। एक्वेरियस, जेमिनाई, लीब्रा, कुंभ, मिथुन, तुला राशि भी हो सकता है आपके पर्सन का। आपके पर्सन जनरली इस तरह का जॉब करते हैं, जब ज़रूरत होता है ये ट्रैवल करते हैं, वरना ये कोई चेयर में बैठ के, केबिन में बैठ के, ऑफिस में कुछ डॉक्यूमेंट्स के साथ डील करते हैं, मतलब ऑफिशियल वर्क, ठीक है, like clerk, like manager, like you can say that administrator, इस तरह का कोई जॉब ये करते हैं। हमेशा ये इंसान जो है ना, इनका एक uh, बुरा हैबिट इस तरह से है कि जब भी ये टेंशन में आ जाते हैं ना आपको लेके, तो ये बहुत ज़्यादा एडिक्शन, मतलब कुछ एडिक्टिव चीज़ें ये ले लेते हैं, आइदर they will smoke और ड्रिंक, और ये बहुत ज़्यादा फैंटेसी कर लेते हैं आप दोनों का रिलेशनशिप को लेके, ठीक है। यहाँ पे मुझे इस तरह से दिख रहा है इनके स्ट्रॉन्ग मसल्स हो सकते हैं या कोई प्रोटीन शेक पीते हैं। Maybe you are also working on body, अगर आप मेल हो, इवन अगर आप फीमेल भी हो, maybe you are focusing on yourself, और आपका जो एक्सटर्नल ब्यूटी है मे बी दिन दिन वो निखार रहे हैं, ठीक है, आप ग्लो कर रहे हो और ये इनके नज़र में है, क्योंकि ऐसे तो ही ये आपको स्टॉकिंग करते ही है, आपके ऊपर इनका तो नज़र है, अगर आप स्पेशली ऑफिस में हो इनका, तो ये देख रहे हैं कि आपके दिन के दिन आप कैसा कॉन्स्टेंटली आपका चेंजेस आते जा रहे हैं। शायद मनोबल आपका बहुत ज़्यादा पहले से बढ़ गया है, या कहीं ना कहीं पे इस कनेक्शन को आपने सरेंडर कर दिया है यूनिवर्स के ऊपर। बट ये इंसान जो है ना, आपके बारे में सोचते सोचते कभी कभी फैंटेसाइज कर लेते हैं, और जनरली ये क्या करते हैं ना, इल्यूशन हो जाता है, इनको भ्रम हो जाता है कि आप इनके इर्द गिर्द हो। आपके पर्सन अगर ये मेल है, ठीक है, मुझे पता नहीं क्यों यहाँ पे एक इस तरह से लग रहा है ना कि कोई कुछ वेजिटेबल्स, मतलब they are fond of eating vegetables a lot, इनको सब्जी बहुत पसंद है, या आपको हो सकता है, या जब आप इस रीडिंग को देख रहे हो maybe you are cooking some vegetables at the moment, ठीक है। स्पेशली हो सकता है कि आप दोनों कहीं गए हो इटालियन या कॉन्टिनेंटल क्विजीन आपने ट्राई किया है एक साथ, ठीक है, and definitely they are just remembering, या ये प्लान कर रहे हैं। अगर आपने रिसेंटली किसी के साथ मिले हो तो ये प्लान कर रहे हैं आपको एक कॉफ़ी डेट या कहीं ना कहीं पे डेट पे लेके जाने के लिए, ताकि ये कुछ आपको सिग्नल्स भी दे कि ये आपको ये कितना हद तक चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये आपको शायद ऑफिस के वजह से या अपने फैमिली की वजह से शायद आपको समझा नहीं पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए आपके रिलेटिव में से कोई हो सकता है ये इंसान, ठीक है।
थ्री नंबर यहाँ पे फाइव यहाँ पे एट बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। Maybe twenty first twelfth December can be very important या हो सकता है twenty fifth sixteen thirtieth date can be important ये फुटबॉल प्लेयर भी हो सकते हैं एक। ठीक है, इनको फुटबॉल में भी ऑनलाइन ये वीडियो गेम्स बहुत ज़्यादा खेलते हैं, या हो सकता है इनका खुद का चैनल हो मतलब बहुत ज़्यादा गेमिंग का चैनल हो सकता है इनका, या स्टार्टअप कर रहे हैं कुछ चीज़ों का। इनके लिए इनके मॉम या सिस्टर बहुत बहुत ही ज़्यादा, आप बोल सकते हो बहुत ही ज़्यादा अहमियत रखता है इनकी ज़िंदगी में, और ये इनके बात को काफ़ी ज़्यादा मानते भी है, काफ़ी ज़्यादा मानते हैं इनको। आपके पर्सन लेकिन इस तरह से आपको चाहते हैं कि सब कुछ ऑटोमेटिकली ठीक हो जाए, जिस तरह से ऑटो पायलट मोड पे, ठीक है, जिस तरह से ऑटो पायलट मोड पे कभी एक दो, एक घंटे के लिए शायद फ्लाइट को रखा जा सकता है, तब पायलट्स लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं। तो ये इंसान चाहते हैं कि ऑटो मोड पे सब कुछ चला जाए और सब कुछ ऑटोमेटिकली सही हो जाए, मतलब ताकि इनको कुछ करना ना पड़े, ताकि इनको कुछ झुकना ना पड़े आपके सामने, और इवन आपको भी, मतलब आप भी इनको एक्सेप्ट कर लो जल्दी से जल्दी, और इनका जो भी प्रॉब्लम्स था ये ऑटोमेटिकली वैनिश हो जाएगा। फिर फिर तो ये कोई मतलब आप भी बहाना नहीं दे पाओगे कि आपने ये किया था वो किया था। तो ये अपना फिंगर्स को इस तरह से क्रॉस रख रहा है कि सब कुछ सही हो जाए, सब कुछ सही हो जाए। यहाँ पे एक पेंगुइन का शेप आ रहा है। Penguins are very sexual in nature. आपके पर्सन बहुत ज़्यादा सेक्सुअल है, ठीक है। They have lots of lust towards you, बहुत ज़्यादा क्रेव है सेक्स के लिए, है ना। प्लीज मेंशन करना। कैप्रिकॉर्न मकर राशि हो सकता है आपके पर्सन के। ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है, एज में भी बड़े हैं कुछ लोगों के लिए, नॉट फॉर एवरीवन। इसलिए मैंने आपको बताया कि जो रेजोनेट होता है वही ले लो, बाकी को जाने देना। ओके, जब आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे ना, हो सकता है कि आप थोड़ा सा परेशान रहो, पर ये रीडिंग देखने के बाद थोड़ा सा एक्साइटमेंट आप ज़रूर महसूस करोगे। आठ बजे हो सकता है कि आप इस रीडिंग को देख रहे हो, मे बी रात के समय, या हो सकता है कि सुबह, ठीक है। यहाँ पे किसी के आईज बहुत बड़े बड़े आ रहे हैं यहाँ पे देखो, तो ये इंसान इस तरह से कैट की तरह क्यूरियस है भाई, बहुत ज़्यादा अलर्ट भी है और क्यूरियस भी है कि आप क्या कर रहे हो जानने के लिए। इनको आपसे पड़ा है। एक पेंगुइन है यहाँ पे, कैट है यहाँ पे। पहले ज़माने में आपको पता है ऋषि महर्षि जब सब लोग मेडिटेशन किया करते थे और इनको कुछ प्राप्ति करना था तो भगवान भी हमें ऑब्स्टेकल ही देते हैं, तो इनको भी दिया है, ठीक है। तो ये क्या करते थे, आइदर कोई आ, स्वर्ग से कोई मतलब मतलब जो भी है, ठीक है, उनको भेज देते थे, वो नृत्य करती थी, ठीक है, कहीं ना कहीं साधु के सामने, या कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा तूफान भेज दिया, या मतलब मैंने कि मैं क्या बताऊँ कि बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है, फिर भी जो साधु थे, जो महर्षि थे, वो ध्यान लगा के मेडिटेशन करते थे। कभी कभी वो सफल होते थे कभी कभी वो असफल हो जाते थे। तो इनका अटेम्प्ट उसी तरह से है आपके लिए, ठीक है। जिस तरह से नाम जाप किया जाता है ना, ये पर्सन स्ट्रांगली आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, इसलिए ना आप उनका कभी कभी एनर्जी पकड़ लेते हो। <clears throat> इसलिए आपका मूड जो है ना बदलते रहता है बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली, और आपको कभी कभी खुद पता नहीं चलता क्यों हो रहा है ये। यहाँ पे यू लेटर आ रहा है, एच आ रहा है, और यहाँ पे देखो क्लियरली एक सेवन आया है, clearly this is a seven. हो सकता है this July month can be very important for you. हो सकता है सेवन डेज आने वाले सेवन वीक्स या सेवन मंथ्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। इनके लाइफ पाथ नंबर या date of birth seven, sixteen, twenty fifth date of birth हो सकता है, या ट्वेंटी फिफ्थ का बर्थडे आ रहा है किसी का। ओके, ये पर्सन आपके PHOTOS ले लेते हैं, ठीक है, एंड डेफिनेटली ये क्या करते हैं फिर जब भी समय मिलता है उसको देखते रहते हैं और फेस एनालिसिस आपके पर्सन करते हैं, अदर किसी से करवाते हैं या खुद करते हैं, लेकिन आपके पर्सन जो है ना आपसे एक ऐसा खिंचाव महसूस करते हैं ना जो किसी और के साथ ये नहीं करते। भले ही एक्सपीरियंस हो सकते हैं लव अफेयर्स में, बट आई डू फाइंड कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन एक डॉक्टर हो सकते हैं, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट के डॉक्टर हो सकते हैं, या इनका पेट का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा या आपका भी हो सकता है। आप दोनों का मीटिंग हो सकता है जल्द, ठीक है। अभी हम देख लेते हैं विद द ओरेकल कार्ड्स कि ये इंसान आपके लिए क्या फील करता है। मैं देख लेती हूँ, मेरे पास काफ़ी ज़्यादा ओरेकल कार्ड्स है। आज देखते हैं कौन सा ले आपके लिए, ठीक है। तो ये ले लेती हूँ मैं। So universe, spirit guides and angels, please guide me the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं वो अपने पार्टनर्स के लिए क्या सोचते हैं, कितना हद तक वो प्यार करते हैं, प्लीज़ बताएं यूनिवर्स। रिन्यूअल, मैंने आपको बताया था कि ये चाहते हैं कि रिन्यूअल हो, ठीक है। ये जो रिलेशनशिप है ये फिर से एस्टैब्लिश हो। डिस्पॉन्डेंस, ये देखो कोई उनको मनाने की कोशिश कर रहा है या प्रोवोक करने की कोशिश कर रहा है या कर रही है, लेकिन ये मान नहीं रहे हैं, ठीक है। ये कभी कभी ये आपके बात भी नहीं मानते हैं। इनसिक्योरिटी, इनको बहुत ज़्यादा घुटन हो रहा है, अकेलापन हो रहा है, इनको कॉन्फिडेंस नहीं मिल रहा है, एक डेविल एनर्जी भी है इनके अंदर। माय गॉड, रिजेक्शन, इनको ये इस बात का भी डर है, इतना हद तक आपको प्यार करते, इमेजिन करते हैं, फैंटेसाइज करते हैं, लेकिन इतना हद तक भी डर है, शायद उनके फ्रेंड्स भी ऐसा बोल रहे हैं कि तूने ऐसा किया है उसके साथ, शायद वो तुझे रिजेक्ट भी कर दे, शायद वो तुझे रिफ्यूज भी कर दे। कंफ्यूजन के बादल, मैंने आपको बताया था कि कंफ्यूजन के बादल छाए हुए हैं आपके पर्सन के दिमाग में, बट ये इस रिलेशनशिप को क्रिएट करना चाहते हैं इतना हद तक, इतना हद तक, ओके। लेकिन इनका सेल्फ वर्थ इश्यूज, ठीक है, और अकेलापन, ये दो चीज है जो इनके जिंदगी में अभी भी है present. So they want you like anything because they are suffering from insecurity issues, ठीक है। हो सकता है प्रेजेंटली ये लोनली है, सिंगल है, ठीक है। So this is all about today's reading. I hope you like it, and if you like, please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot, love you a lot and bless you.